गुरूगराम कि सेक्टर 31 में लोगतंत्र विसे पर आधारित अंडरस्टेंडिंग डेमोक्रेसी कारेकरम आयोजित किया गया जिसकी मेजवानी आप हरियाना की डॉक्टर विंग प्रेसिडेंट डॉक्टर सारिका वर्माने की इस कारिकरम में काफी संख्या में प्रश्रिद लोगों ने भाग लिया जाने माने लेखक, परांजय गुहा, रगुठाकूर और आप सांसद डॉक्टर सुसील गुप्ता यहां विचार किया कि वर्तमान में देश में लोगतंतर की स्थिती को बहतर कर कैसे लोगतंतर को सही माइने में मजबूत किया जा सकता है आप और मैं, as citizens, हम अपनी जिमेदारी से भाग ली सकते हैं जब हमारी next generation हमें यह कहे ली कि जब हुमारे नाम पर laws बदले जा रहे थे हमारे नाम पर मीडिया पर जूट दिखा रहे जा रहा था आज मीडिया में तो साम डाम दंड बेज करके उसको इकनी बुरी तरह क्याप्चर पिया गया है और आप सब को पता है इकार चंद साथियां जो सच की अवाज अपने होबाल पे लेके घूमते हैं लेकिन जो mainstream media 90% जो आपके channels पे आता है आपको बतार की तीन या चार ओर्ण है जो पाच मांच चर्चे चानिले के मेडियों हैं क्या बोलना है आज किसमें चर्चा होगी रैट को चीजों में चर्चा होगी हो मुझे याद है जब कोविड चुरू हुआ था पूरा वर्ण इसके बारे में चिल्दित था कि पंखा से 20 दिन हमारे कोविड जहाद में बात सबती रही मुझे समझ नहीं आया कि जिस टाइम आपको एनरजी लगानी थी लोगों को समझाने के लिए कोविड कैसे फैलता है कैसे अपना बचान करें इकिस दिन के आपके लोगडाउन किया उसमें बस लही चलता है तो मतलब जब वर्ण पे एक हैल्थ आपती आई तब ही उसमें जाती और धरन और राजडिती करिम हो रहा है यह जो वाटसैप की दने वीडियो आते हैं आपको धरत के नाप में जूट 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 लगापर के लाए जाता है क्योंकि कि अपना जितना जूट जूट बोलो फैसितन के कई स्टेज़ आने कई उन्हें पड़े हों हम लोग बहुत एक देजर्स कदार में पूंच गये हैं अगर आज मेरी फैमिली चिंतित है कि देमोक्रेसी इस देश की किसी भी सुईदा से बड़ी है इस देमोक्रेसी के लिए एक लंपी लड़ाई लड़ी गई है इस देश में लाखों वीरों ने शाहदत दी ना जाने कितने इवाताओं के गोद काली होई ना जाने कितने सुआगनों के बाग उचुड़ी है आज जो डेमोक्रेसी का रूप है मैंने अपने वक्ते उपी में कहा था कि अबरजेंसी को छोड़ के इसा समय मैंने नहीं नहीं देखा करी है मैं लगबद 62 साल का हुआ हूँ जहां पर मैं एक एक एक्जामपल आपको बदाता हूँ इस देश के अंदर यह सिस्टम था कि कोई भी आई-एस, आई-पी-एस या नायधीर्स अपने बड़े पत से रिटायर होता था थे एक साल तक उनको किसी जिससे वो एसोसीट रहे या गवर्मेंट से वहां पर उनको ऐसा लाब नहीं मिले प्रंतु देखने के अंदर आया कि सुप्रीम गोट के मुखे नायधीर्स को भी राजेसभा का सजेस्ट से बना दिया गया है यह एक टिपिकल एक्जामपल है कि जो नैतिक था इस देश के अंदर रही उसको दरकिनार पर दिया कोई भी सरकार कोई भी परदान मंत्री अगर जरूरत से ज्यादा बहुवत है तो निरवकुष हो सकता है आप जन्ता का अजिकाय शिन्ना या फ्रीडम अप स्पीच का शिन्ना ये बहुत इंपॉर्टन बात है अगर आप घर के अंदर भी पिता या माता ऐसी इस सिस्टम बनाते का आप भूल भी सकते को भूल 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 के रहते हैं आज देश के सिथी ये है कि भूल में से पहले सोचना पड़ता है कि इसका रियक्शन क्या हो और में से रियक्शन क्या है और भी कर दोल भी कर दोल अएंग